Hello everyone, welcome to Priya's recipes. आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी, इजी, सिंपल एक रेसिपी। तो ये है chicken और इसके कॉम्बिनेशन आज है methi के साथ, यानी कि ये है methi chicken. और साथ साथ इसका जो टेस्ट है वो भी थोड़ा अलग होता है, तो जब आप इसे ट्राई करेंगे तो आपको पता चलेगा। तो चलिए आज की मज़ेदार वीडियो शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर 500 ग्राम chicken लिया है और chicken को हम मैरिनेट करेंगे। मैरिनेशन के लिए मैंने यहाँ पे चार बड़े चम्मच दही लिया है। दही को हम अच्छे से फेंट लेंगे जब तक कि दही लम्स फ्री ना हो जाए। दही को हम इसलिए फेंट रहे हैं ताकि जब हम chicken को कढ़ाई पे डालें तब दही जो है वो फट ना जाए। दही डालने के बाद इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक बड़ा चम्मच कसूरी methi. कसूरी methi डालने से chicken कसूरी methi का फ्लेवर को अच्छे से एब्जॉर्ब करेगा। साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि अभी हमने नमक का इस्तेमाल नहीं किया है, तो नमक हम बाद में डालेंगे। तो chicken को हमें दही के साथ अच्छे से मैरिनेट कर लेना है। और मैं आपको बता दूं कि आप जब भी कोई भी रेसिपी में दही का इस्तेमाल करेंगे तो दही को आप ज़रूर फेंट के डालें। तो अभी chicken को हम ढक के आधे घंटे के लिए साइड पर रख देंगे। यहाँ पे मैंने लिया है methi. तो methi को मैंने अच्छे से धोकर और ऐसे डंडे से पत्ते को अलग करके रखा है। और मैंने 500 ग्राम chicken के लिए एक बंडल methi लिया है। इससे ज़्यादा हमें methi नहीं चाहिए। मेज़रमेंट के हिसाब से बोला जाए तो 500 ग्राम chicken के लिए तीन बड़े कप हमें methi लेना है। तो अभी हमें methi के पत्ते को काट लेना है। तो इसे मैंने ज़्यादा फाइनली चॉप नहीं किया है, मैंने इसे मोटा मोटा ही काटा है। तो अगर आप चाहें तो आप methi के पत्ते को बिना काट के भी ऐसे भी डाल सकते हैं। तो अभी आपको लग रहा होगा कि मैंने बहुत ज़्यादा methi का इस्तेमाल किया है, लेकिन जब हम इसे कढ़ाई पर डालेंगे तभी अपना क्वान्टिटी से हाफ से भी कम हो जाता है। तो मैंने सारे methi के पत्ते को अच्छे से काट लिया है। तो इसे हम एक बोल पे ऐसे निकाल के रख देंगे। फिर हम कुछ खड़े मसाला लेंगे। तो खड़े मसालों में मैंने लिया है एक तेज पत्ता, एक छोटी चम्मच जीरा, दो लौंग, एक जावित्री, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची और एक इंच के बराबर दालचीनी का टुकड़ा। फिर मैंने लिया है प्याज। तो मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज को बहुत ही फाइनली चॉप करके रखा है। और हमें चाहिए डेढ़ बड़े चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, दो मीडियम साइज़ का टमाटर चॉप्ड किया हुआ, डेढ़ बड़ा चम्मच नमक, एक बड़ा चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, एक बड़ा चम्मच नॉर्मल रेड चिली पाउडर, एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच जीरा पाउडर और एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर। और चार बड़ा चम्मच तेल लिया है मैंने। तो methi chicken में थोड़ा तेल लगता है, अगर आप चाहते हैं तो आप कम भी तेल ले सकते हैं। फिर हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई के गर्म होते हम इसमें तेल डाल देंगे। तो मैंने रिफाइंड तेल का यूज़ किया है, अगर आप चाहते हैं तो आप सरसों का तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर हम तेल में खड़े मसाला डालेंगे। तो खड़े मसाला डालते हुए आप गैस का फ्लेम को एकदम लो फ्लेम पे रखें। पंद्रह से बीस सेकंड के लिए हम खड़े मसालों को तेल में थोड़ा भून लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे प्याज। तो मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट के रखा है। अगर आप चाहते हैं तो आप दो बड़े साइज़ के भी प्याज ले सकते हैं। प्याज को हमें मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भून लेना है जब तक कि प्याज जो है वो गोल्डन ब्राउन कलर ना हो जाए। तो प्याज को हमें दो मिनट छोड़ छोड़ के ऐसे चलाते हुए फ्राई करते जाना है ताकि जो प्याज है वो साइड से ऐसे जल ना जाए। चार से पाँच मिनट बाद प्याज जो है वो अच्छे से फ्राई हो जाएगा और ये आप देख सकते हैं कि तेल जो है वो भी निकल चुका है। तभी हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अदरक और लहसुन को भी हमें प्याज के साथ तीन से चार मिनट के लिए भून लेना है।
तो इसे ऐसे चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे ऐसे भूनते जाए। चार से पाँच मिनट बाद जब अदरक लहसुन अच्छे से भून जाए, तब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज के हिसाब से दो मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है। तो जब आप घर पे बनाएँ, तब आप प्याज की क्वांटिटी से टमाटर का जो क्वांटिटी है उसे आप हाफ़ रखें। प्याज को भी हमें बाकी मसालों के साथ सेम प्रोसेस में चार से पाँच मिनट के लिए भून लेना है। और ये देखिए, टमाटर जो है वो लगभग गल चुका है। और ये मैं आपको दिखाती हूँ कि टमाटर कितना अच्छे से गल गया है। ये देखिए तो टमाटर जब अच्छे से गल जाए तब हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। और ये मैंने डाला हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और कश्मीरी रेड चिली पाउडर। और इन मसालों को भी हमें दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है। ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो जो मसाला है वो जल जाएगा। पंद्रह सेकेंड छोड़ छोड़ के हमें इसे लगाते चलाते हुए भून लेना है। और जब मसालों से ऐसे ऑयल सेपरेट हो जाए तब हम इसमें मैरिनेटेड chicken डाल देंगे। तो मैंने अभी भी मसालों में पानी का इस्तेमाल नहीं किया है और ये मैंने मसाला में chicken डाल दिया है। तो chicken में अपना एक पानी रहता है और यहाँ पे मैंने दही का इस्तेमाल किया है तो दही भी पानी छोड़ेगा। और जब हम इसमें लास्ट methi डालेंगे तो methi में भी अपना एक पानी रहता है तो कुल मिला के हमें इसमें कोई एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। मसाला को chicken के साथ अच्छे से मिला के हमें इसे 10 मिनट के लिए अभी ढक देना है। 10 मिनट के बाद हम इसका ढक्कन खोलेंगे और फिर हम chicken को एक बार अच्छे से ऐसे मिला देंगे और फिर हम इसमें डालेंगे डेढ़ बड़ा चम्मच नमक। तो अभी तक मैंने इसमें नमक नहीं डाला था, लेकिन एक बार ढक के पकाने के बाद हम इसमें नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मीडियम फ्लेम पर आप इसे दो से तीन मिनट के लिए चलाते जाएँ। दो से तीन मिनट इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे दस मिनट के लिए फिर से ढक देंगे। तो दस मिनट हो चुका है, अब हम इसका ढक्कन खोलेंगे और ये आप देख सकते हैं कि chicken से जो पानी है वो रिलीज़ हो रहा है और इसे हमें फिर से चला लेना है ताकि जो chicken है वो नीचे चिपक ना जाए। तो chicken को हमें 10 मिनट छोड़ छोड़ के ऐसे ढक के पकाना है और आप इसे लगातार चेक करते जाएँ। और अभी इसे बिना ढक के मीडियम फ्लेम पे ऐसे ही छोड़ देना है। दो मिनट के बाद हम इसे एक बार और चला लेंगे और ये आप देख सकते हैं कि जो chicken है वो अभी भी हड्डी नहीं छोड़ा है, इसलिए इसे हमें एक बार और ढक के पकाना है। और ये मैंने ढक्कन लगा दिया है तो इसे भी हमें सेम प्रोसेस में 10 मिनट के लिए ढक के पकाना है। 10 मिनट के बाद हम इसका ढक्कन खोलेंगे और ये आप देख सकते हैं chicken जो है वो हड्डी से सेपरेट होना शुरू हो गया है। तो जब chicken से ऐसे हड्डी छोड़ना शुरू हो जाए तब आपको समझना है कि chicken जो है वो ऑलमोस्ट पक चुका है। तो अभी हम जाएंगे फाइनल प्रोसेस में, यानी कि अभी हम इसमें methi ऐड करेंगे। बहुत जन सोचते हैं कि methi कड़वा होता है और chicken में methi डालने से chicken भी कड़वा हो जाएगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। आप इसे घर में एक बार ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और methi का जो कड़वापन है वो chicken में बिल्कुल भी नहीं आता, एक अलग ही टाइप का बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है। तो पहले मैंने chicken में हाफ methi डाला था ताकि जब हम इसे मिक्स करें तब methi जो है वो कढ़ाई से ना गिरे। एक बार मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे बचा हुआ methi भी डाल दिया है।
methi को हमें chicken के साथ मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करना है। और ये देखिए मैंने कितना सारा methi डाला था और methi का क्वांटिटी पहले से हाफ़ से भी कम हो चुका है। पाँच मिनट के लिए हम इसे ढक के पकाएँगे ताकि जो कच्चे methi का फ्लेवर होता है वो हमारा chicken अच्छे से एब्जॉर्ब कर सके। पाँच मिनट के बाद हम इसका ढक्कन खोलेंगे और फिर इसे ऐसे चलाते जाएँगे। तो इसे हमें और ज़्यादा पकाना नहीं है। इसी स्टेज पे आप गैस को ऑफ़ कर दें, नहीं तो जो methi है वो तुरंत ही अपना कलर चेंज करता है। और ये आप उसका कलर देख सकते हैं, देखने से कितना टेस्टी लग रहा है। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। अक्सर घर में बच्चे methi के कड़वापन की वजह से methi खाना नहीं चाहते हैं, तो आप एक बार methi को ऐसे chicken के साथ बनाएं, बच्चे ज़रूर पसंद करेंगे। विंटर सीज़न में तो methi बाज़ार में बहुत ही ईजिली मिल जाता है, तो आप इस रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करें और कैसा बना है मुझे कमेंट पे ज़रूर बताएं। तो अगर आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पास ही में बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरे हर एक वीडियो के अपडेट आपको सबसे पहले मिले। देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू. मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में।